उपयुक्त रिगवे ठाकुन ने मांसून की आमद के मद्दे नज़र सभी सबंदत भीवागों को आपदा परबंदन को लेकर अपनी पूरी त्यारी रखने और पहले से बचाब सबंदी सभी सुरक्षा उपाय करने के निर्देश दिये हैं डी आई डी ए सबागार में आयोजित चिला आपदा परबंदन सिमीती की बैटक की अधक्षता कर रहे थे उन्होंने कहा कि मांसून की आमद को देखते हुए आपदा परबंदन से जुड़े अधिकारी करमचारी मुस्तैद रहें जैनमाल की शुरक्षा के लिए पहले से त्यारी और परबंद करें बचाब टीम हर्च में त्यार रहें त्यार करें कि आपदा की स्थिति में बचाब करें शुरू करने में देरी ना हो रिक्विर ठाकुन ने बैटक में मांसुन को लेकर आपता परबंदन के लिए बवीन भीबागों की ट्यारियों का जाय जा लिए और अवशक दिशा निर्देश दिए आपता की स्थिति में तुरंत 1077 पर फोन करें उपयुक्त में कहा कि मांसुन की गतिविदियों की नियमती जानकारी सहित अन्या किसी आपदा में जानमाल की शुरक्षा के उचित परबंदन के लिए उपयुक्त कारेयले में स्थाई निरंतरन कक्ष बनाया गया है 24 करिया सील रहने वाले इस निरंतरन कक्ष का टोल फ्री फोन नमबर 1077 है उन्होंने लोगों से अपील की कि किसी वी आपात सिति में तुरंत 1077 पर फोन कर सुचित करें कहा कि इसके अलावा जीला मुख्याला पर स्तापित जीला आपात निरंतरन कक्ष के दूरबास नमबर 01905 226201 226202 226203 और 226204 पर फोन कर सभी आपता को लेकर फोन कर सकते हैं रिगवेरी ठाकों ने सभी उपमंडल अधिकारियों को अपने कारेलों में भी निरंतरन कक्ष स्तापित करने एवं उन्हें क्रियाशील बनाने के निर्देश दिये कहा कि उपमंडल स्तर पर अग्रीम चेताबली एवं सूचना परस्तार पर नाली सूचारू बनाए अधिकारी मांसुन के दोरान सभन्दत क्षेतर की नुकसान की रिपोर्ट पर जिदिन सौपें उन्होंने पर टेकों सहीत सभी लोगों को नदियों में उतरने एवं नहाने से रोकने के लिए कदम उठाने को भी कहा निर्देश दिये कि सभी सबंदित बीबाग आपता परबंदन के लिए नौडल एवं संपर्क अधिकारी बनाए उन्होंने सभी उप मंदला दिकारियों को आपता परबंदन से जुड़े संसादनों की बीस्तरित सूची रखने और जरूरी बस्तों को एवं राहत बचाब कारियों में उपयोग आने वाले यंतर बो उपकरणों को लेकर पुलिस, होमगार्ड और बचाब दस्ते को मिलकर पूरी विवस्ता करने को कहा उपयोग ने कहा कि सभी SDM, नगर निकाय, लोक निर्मान बिवाग, सिंचाई एवं जन बेवस्ता बिवाग, रास्टे उचमारग, प्रादिकर्ण के अधिकारे आपसी समनवेक से काम करते हुए चीनित दुरगटना सबंदित तलों पर सुरक्षा को लेकर एतियाती कदम उठाएं, बरसात के दौरान सडकों को सुचारू रखने, बुस्करन की स्थिती में रास्तों इवं सडकों से मलवा हटाने की समुचित बेवस्ता सुनिचित करें उन्होंने कहा कि खड़ों नालों में बहाब की अपरोद को दुरूस्त करें ते बनाये की बरसात में सहरों में नालियां अपरोद ना हों सुद पेजल आप उबुर्ती निर्वात रखने की विवस्ता करें बिजली की तारों को होने वाले बिजली की तारों से होने वाले नुकसान और खंबे उखड़ने की स्तिति में मुरंबत कारे के लिए बिजली वोट त्यारी रखे रिगविर ठाकूर ने कहा कि और सुन्दनगर और पदर में तीन बसीस बचाब दस्ते तेनात रहेंगे ये दस्ते आपता की स्तिति में इन क्षित्रों में तुरंत बचाब रहत कारेंगे इसके अलावा अन्ये दिनों में आपदा परबंदन को लेकर लोगों को जागरुकब पस्तित रहे के बार बार कटल लग रहे हैं तता इन कटों का कोई स्मयर नहीं है ये किसी भी स्मयर लग जाते हैं उन्होंने कहा कि अभी गर्मी की शुरुआत ही हुई है तता लोग पानी के लिए इधर उधर भटक रहे हैं लोग जब संबंदित अधिकारियों को फोन करते हैं तो उनके फोन स्विच ओफ होते हैं उन्होंने कहा कि जिस तरह से गुमार्वी शहर में पीने की स्कीमों को 22 खेंडे चलाय जाता है उसी तरश पर ग्रामीन इलाकों में भी स्कीमों को चलाय जाना चाहिए ताकि लोगों क पीने के पानी की समस्या दूर हो सके उन्होंने कहा कि घुमार्वी वब भराड़ी के हॉस्पिटलों में डोक्टरों की कमी की समस्या से लोगों को 24 होना पड़ रहा है जिसका पता साथ ही उन्होंने कहा कि भराड़ी हॉस्पिटल में डेट साल से एक्स्टे की मशीन पर अ योजनाए बिधायक प्रात्मिक्ता में डाली थी जिनके लिए धन भी स्वीग्रित करवाया गया था उन में से कई योजनाए तो शुरू ही नहीं की गई वे कुछ को रोक दिया गया है पिछले डेड़ वर्स से यहां कोई काम नहीं हुआ है अगर हुआ है तो पिछली सरकार के समय की 30 से ज्यादा उतकार नोव शिलन याश पट्टिकाओं को तोड़ने का कारे हुआ है उन्होंने सरकार वर स्थानी बिधायक से आगरे किया है कि लोगों को इन समस्याओं से जल्दी से जल्दी निजात दिलवाई जाए ताकि लोग राहत की सांस ले सकें सुजानपूर टेरा के मुख्या बाजार में दोपहक के समय बाजारों में सननाटा पड़ा है क्यात रहे कि सुजानपूर बाजार में आदमी तो दूर अबारा पश्वों के जुन भी नजर नहीं आ रहे हैं कर्मी के मोसम में लोगों ने घर से निकलना बंद कर दिया है जिससे ब्यपारियों को भी ब्यपार में मंदी की मार झेलनी बड़ रही है सुजानपर में बीते तीन दिन से बारिश ना होने के कारण तापमान 42 टीगरी के पार पहुँच गया है जिसको लेकर लोगों ने मुख्य बजारों का रुख करना बंद कर दिया है लोग जरूरत के सामान के लिए भी सुबह शाम ही घरों से निकल रहे हैं बहीं मुख्य बस्टैन पर भी बसों में फीर कम देखी जा रही है भीवाशादियों के सीजन के दोरान भी बजारों से रोनक गायव हो गई है लोगों ने जगयर जगais पानी के छबी लगाकर लोगों के गले को इतर कर रहे हैं लोगों के घरों में पानी की सप्लाई निमित नियमत संचाई एबम जन्त स्वास्ते विभाग नहीं दे पा रहा है जिस कारण विभागी करमचारी बिजली के कट पता रहा है और विद्यूत करमचारियों के अनुसार तेज गर्मी के कारण बिजली उपकर्ण गर्म होने के क बिजली के कट लगाए जा रहे हैं